सितंबर का महीना शुरू होने ही वाला है और इसके साथ ही ग्रहों के अद्भुत बदलाव होने वाले हैं। ये बदलाव आपके जीवन पर खास असर डाल सकते हैं। सितंबर में कई बड़े ग्रह अपनी चाल बदलने वाले हैं, जिनका असर हर राशी पर अलग-अलग भावित करेगा। जानिए पंडित जी के अनुसार बुद का सिंग राशी में प्रवेश, 4 सितंबर को बुद ग्रह सिंग राशी में प्रवेश करने वाले हैं। इसके बाद 17 सितंबर को सूर्य कन्या राशी में, 18 सितंबर को शुक्र तुला राशी में और 23 सितंबर को मेश राशी सितंबर का महीना मेश राशी वालों के लिए बहुत ही शुब रहने वाला है इस दौरान आपको आए के नए स्रोत मिल सकते हैं और आर्थिक उन्नती होगी करियर और कारोबार में वृद्धी होने की संभावना है कर्स का बोज घड सकता है और परिवार में खुशी का माहौल रहेगा सेहत भी बहतर रहने की संभावना है सिंग राशी सितंबर में सिंग राशी वालों के लिए नई शुरुआत का योग है आप नए व्यापार की शुरुआत कर सकते हैं जिससे आर्थिक लाब हो सकता है परिवार में शांती का माहौल रहेगा नौकरी बदलने का मौका भी मिल सकता है और वेतन में वृद्धी की संभावना है वाहन खरीदने का भी योग बन रहा है कन्या राशी कन्या राशी वालों के लिए सितंबर का महीना बेहत खास रहेगा क्योंकि कई बड़े ग्रह इसी राशी में प्रवेश करेंगे घर में सुक्षान्ती बनी रहेगी और आर्थिक लाब की संभावना है खर्च कम होंगे और इंकम बढ़ेगी शेयर बाजार में निवेश फाइदे का सौधा साबित हो सकता है सेहत भी ठीक रहेगी और आप कहीं बाहर घूमने जा सकते हैं तुला राशी के जातकों के लिए सितंबर का महीना सफलता से भरा रहेगा आत्म विश्वास में व्रिद्धी होगी और हर कारे में सफलता के योग बन रहे हैं पुराने अटके हुए काम पूरे होंगे और व्यापार में लाब होगा घर, जमीन या वाहन खरीद सकते हैं पुरानी मित्रता का लाब मिलेगा और लंबी यात्रा आपके लिए लाबकारी रहेगी सितंबर के महीने में कौन-कौन से बड़े ग्रह अपनी चाल में परिवर्थन करने वाले हरों से किन राशियों के ऊपर सकरात्मक प्रभाव पढ़ने जा रहा है सितंबर माह यानि भात्रपद महीना में कुछ ग्रह अपनी रासी परिवर्थन करते हैं और ग्रह का चाल रासी परिवर्थन करना ये समय के साथ कुटा ही है तो इस सितंबर माह में चार ग्रह जो है वह रासी परिवर्थन करने जा रहे हैं सितंबर माह में वो चार ग्रह हैं, चार ग्रह जो बुद्ध, सुर्ज, एतु और सुक्र, ये चार ग्रह अपनी रासी को परिवर्तन करेंगे, ये सब ग्रह कन्या रासी में एक साथ प्रवेस करने जा रहे हैं, तो कन्या रासी में जब प्रवेस करेंगे, इस से चार रासी वालों का विशेस रूप से फैदा होने जा रहा है, चार रासी वाले का आर्थिक तंगी समाप्त हो जाएगा, व्यावसाय जदी करते हैं तो व्यावसाय में आपकी बढ़ोत्तरी होगी, और घर में सांती का बना रहेगा क्योंकि सुर्ज और सुक एक साथ विराजमान हो रहे हैं, साथ में केतु भी हैं, इसलिए चार रासी वाले का भाग बदलने जा रहा है, चार रासी वाले हैं मैस, सिंग, कन्या और तुला, ये चार रासी वाले का व्यावसाय में ब्रत्ति होगी, ब्यापार म सितंबर का महीना ग्रहों के इस अद्भुत बदलाव के साथ आपके जीवन में नई उमंग और उर्जा लेकर आएगा इन परिवर्तनों का सही दिशा में उपयोग करके आप अपने जीवन को सकारात्मक दिशा दे सकते हैं लोकल 18 के लिए देवघर से परमजीत सिंग की रिपोर्ट